Hello guys, welcome back to my YouTube channel Shivam Rex. तो एक और ज़बरदस्त वीडियो के साथ आपके सामने आ गए हैं। तो आज का हमारा जो क्वेश्चन है वो इमेजिस्ट मूव Imagism मूवमेंट पर है। तो वीडियो टाइम स्टार्ट किए बिना स्टार्ट करते हैं, टाइम वेस्ट किए बिना स्टार्ट करते हैं। तो answer, Imagism was a movement, एक एक आंदोलन था in modernism modernist Anglo American poetry में, that originated, जिसका विकास हुआ इन 1912, मतलब 1912 में। इनफैक्ट वास्तव में the word imagist was derive, जो इमेजिस्ट वर्ड है वाज ड्राइव लिया गया फ्रॉम the symbolist. Symbolist मतलब जो संकेतवाद, मतलब संकेत के माध्यम से अपनी बात को प्रेजेंट करते हैं, वहाँ से लिया गया है। इमेजिस्ट जो थे, जो कल्पना करके लिखते थे, संवादों के माध्यम से लिखते थे, संकेत के माध्यम से लिखते थे, वर आ ग्रुप, ये एक ग्रुप था ऑफ पीपल, लोगों का, हु बिकम प्रोमिनेंट, प्रोमिनेंट का मतलब जो प्रसिद्ध हुए, इमीडिएटली एकदम से, before the first world war, जो प्रथम विश्व युद्ध से पहले एकदम से फेमस हो गए। दे एडवोकेटेड, उन्होंने पक्ष लिया, the use of free verse, कहने का मतलब उन्होंने फ्री वर्स मतलब जो लिखना हमें फ्री वर्स में लिखना है, कॉमन स्पीच में लिखना, पैटर्न जो होता है, and clarity of expression, expression मतलब अभिव्यक्ति, जो स्टेटमेंट था उसका पक्ष लिया उन्होंने, through the use of precise visual image, visual मतलब दृश्य, इमेज मतलब जो चित्र होते हैं, एज ए रिएक्शन उनकी एक प्रतिक्रिया थी टू विक्टोरियन सेंटिमेंटलिज्म, मतलब विक्टोरियन जो एज था उसको टारगेट करके, मतलब उसको जितना उन्होंने विक्टोरियन एज में देखा था उसको और अच्छे से प्रेजेंट इन्होंने इमेजिस्ट मूवमेंट में किया। ठीक है, इजरा पाउंड, जो इजरा पाउंड है, जो एक राइटर है, वो इज सपोज्ड, वो माना जाता है to be the chief pro profounder, मतलब इसका जो मेन सब कुछ जो है वो इजरा पाउंड ही है ऑफ दिस मूवमेंट, इस मूवमेंट का। इट इज कंसिडर्ड, यह समझा जाता है, to be the first organised movement, modernism literary movement in English language, English language का ये प्रथम जो ओरिजिनेटेड मॉडर्निस्ट माना गया है ये। द इमेजिस्ट जो ये कल्पना करके लिखते थे, रिजेक्ट इन्होंने नकार दिया, द सेंटिमेंट भावना को, एंड डिस्कर्सिवनेस, डिस्कर्सिवनेस मतलब होता है तर्कसंगता को, टिपिकल को, ऑफ रोमांटिक और विक्टोरियन पोइट्री की, मतलब इन दोनों में जो रोमांटिक पोइट्री में और विक्टोरियन पोइट्री में जो कुछ था उन सबसे अलग इन्होंने अपनी भावना को प्रेजेंट किया। अलॉन्ग विद इट, इसी के साथ साथ Ezra Pound, Amy Lowell, H D मतलब Hilda Doolittle, Richard Aldington and William Carlos William Carlos William were the main proponent, proponent मतलब समर्थकों में से एक हैं ऑफ दिस मूवमेंट, इस मूवमेंट के। दिस इमेजिस्ट, द इमेजिस्ट जो कल्पनावादी थे, बिलीव, ये विश्वास करते थे, इमेजिस्ट जो थे इस युग के विश्वास करते थे, दैट की poetry should be the language of every day, मतलब पोइट्री की ऐसी भाषा होनी चाहिए एवरी डे, प्रतिदिन की, मतलब डे टू डे जो लाइफ होती है। एंड हैव कंप्लीट पूरी तरह से फ्रीडम स्वतंत्र थे इन चूज चॉइस मतलब चुनने में ऑफ सब्जेक्ट मैटर, अपने विषय को बहुत अच्छे से चुनते थे। The chief object of the Imagist movement के may be sum up as following, कुछ इसके ऑब्जेक्ट हैं, उद्देश्य हैं जो नीचे दिए गए। टू एम्प्लॉय मतलब वे काम में लाते थे द लैंग्वेज, लैंग्वेज भाषा को ऑफ कॉमन स्पीच, मतलब उनका जो कहना था कॉमन जो स्पीच होती है उसे काम में लाओ। प्रेफरिंग मतलब पसंद करते हुए the exact word to merely decorative, मतलब कुछ वर्ड को अच्छे से डेकोरेट करो, जो अच्छे वर्ड होते हैं उन्हें डेकोरेटेड करके अपनी लैंग्वेज को प्रेजेंट करो। टू क्रिएट, वो क्रिएट करते थे न्यू रिदम्स, नए रिदम्स को, लय को, इंक्लूडिंग उसमें क्या क्या होता था, free verse as a expression of a new word, मतलब इतने अच्छे से प्रेजेंट करते थे फ्री वर्स को कि एक नए वर्ड का वो क्या लगे एक्सप्रेशन, अभिव्यक्ति। टू अलाउ, अलाउ करते थे मतलब आज्ञा देते थे, एब्सोल्यूट मतलब पूरी तरीके से फ्रीडम, स्वतंत्रता पूर्वक वे चाहते थे कि हमारी जो पोइट्री है स्वतंत्रता पूर्वक उसमें लिखो। In the choice of subject, अपना कोई सा भी सब्जेक्ट चुनो और उसे एब्सोल्यूट मतलब पूरी तरीके से फ्री होकर लिखो। और लास्ट है हमारा ये टू रिप्लेस, उन्होंने रिप्लेस कर दिया, मतलब एक इस, एक चीज को हटा के उसके स्थान पर दूसरा लिया, ये रिप्लेस होता है। वेग मतलब अस्पष्ट जो डिस्क्रिप्शन था, मतलब ऐसे अस्पष्ट जो स्पष्ट ना हो सकता, बाय एन एग्जैक्ट इमेज, उसे एक एग्जैक्ट इमेज के द्वारा उन्होंने प्रेजेंट किया। तो आज का छोटा सा ये क्वेश्चन था, मैंने आपको अच्छे से कोशिश की समझाने की। अगर आपका कोई सुझाव हो या कोई सजेशन हो, आपकी एडवाइस हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। बहुत जल्द से जल्द आपको इंग्लिश लैंग्वेज के भी नोट्स आपके हमारे चैनल पर देखने को मिलेंगे। थोड़ी मेरी तबीयत ख़राब थी तो इस वजह से मैं वीडियो कंटिन्यू नहीं बना पा रहा था, अब मैं ठीक हो चुका हूँ, तो हर पाँच छः दिन भर, पाँच छः दिन बाद आपको वीडियो डेली अपडेट मिलेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।